हेलो दोस्तों, मैं फिर से हाजिर हूं आपके सामने एक नए टॉपिक को लेकर के। तो SanskritiIAS के चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज के टॉपिक हमारा होने वाला है आंतरिक सुरक्षा से संबंधित। तो हाल ही में एक जो है दुर्घटना हुई है, या कहें मान लीजिए एक हमला हुआ है। जम्मू कश्मीर में एक टनल बनाया जा रहा था, काफ़ी टाइम से वहाँ पे निर्माण कार्य चल रहा था। तो ऐसी किसी आधारभूत संरचना पर पहली बार आतंकवादियों के द्वारा हमला किया गया है। तो यहाँ पर न्यूज़ आ रही है कि लगभग 7 लोगों की यहाँ पे मृत्यु भी हो गई है। तो यहाँ पे कुछ हम महत्वपूर्ण बिंदुओं को पहले देख लेते हैं कि इस न्यूज़ में हम क्या-क्या कैसे पढ़ने वाले हैं। तो देखो यहाँ पे लिखा है, कश्मीर में Z-Morh परियोजना से संबंधित 7 लोगों की हत्या। तो यहाँ पे परियोजना का नाम जो है Z-Morh परियोजना, ठीक है, Z-Morh परियोजना है। ये परियोजना के तहत जो है टनल बनाया जा रहा था ताकि जो लद्दाख है आपका और भी अलग-अलग जगहें ज-, जम्मू कश्मीर में हमारी है, वहाँ से हमारी कनेक्टिविटी अच्छी हो पाए। जैसे आप सबको पता है कि बहुत ठंडा इलाका है, बहुत ऊंचाई पर भी स्थित है, तो वहाँ पे क्या होता है, एक तरीके से ट्रांसपोर्टेशन जो है, परिवहन जो है बहुत बाधित होता है जब टेम्परेचर बहुत गिर जाता है, माइनस फोर्टी फाइव डिग्री सेल्सियस या माइनस फिफ्टी पहुँच जाता है ना, तो रोड वगैरह सारे बंद हो जाते हैं महीनों के लिए। क्या है ना वहाँ से कोई आ सकता है ना वहाँ से कोई जा सकता है। ऐसे में क्या है, जैसे नॉर्मल लोग हैं जो वहाँ के लोकल हैं वो रह रहे हैं, उनको तो आदत है, वो कैसे ना कैसे मैनेज कर लेते हैं, गवर्नमेंट जो है सपोर्ट करती है, सरकार उनकी सहायता भी करती है। साथ में जो दूसरा बड़ा सबसे मुद्दा हो जाता है कि हमारी जो है सुरक्षा बल, हमारी सेनाएं तैनात हैं, कुछ पीओके के पोर्शन में हैं, कुछ अक्साई चीन के तरफ है, ठीक है, दोनों तरफ चीन हमारी सेनाएं तैनात हैं, तो उनसे हम क्या है कनेक्ट नहीं कर पाते, या फिर उनको जो भी राशन वगैरह पहुंचाना होता है या फिर सुरक्षा उपकरण हमें वहां तक पहुंचाने होते हैं, तो कई, तो ज़्यादातर हमें हवाई यात्रा कर कर ही वहां पर, या हवाई ज-, जहाज़ या हवाई जो भी हमारे या, यान होते हैं उनके माध्यम से हम वहाँ पहुँचाते हैं। उससे एक नुकसान ये होता है कि खर्च बहुत आता है। तो इससे, इससे जो है इस योजना से जो है दो फायदे होने वाले थे। पहला तो है कनेक्टिविटी अच्छी होने वाली थी, दूसरा जो है हमारा जो खर्च होता है हमारी, अ, सेनाओं पे वो भी कम होने वाला था। लेकिन यहाँ पे दोनों ही चीज़ें ख़राब होती नज़र आ रही, क्योंकि जो चीज़ यहाँ पे देखने को मिली है उससे जो है दो योजनाएं जो है बाधित हो रही हैं। एक जो हम पढ़ रहे हैं Z-Morh परियोजना, दूसरी भी उसको हम आगे देखेंगे। तो लिखा है किसी प्रमुख बुनियादी ढांचा परियोजना पर यह पहला आतंकवादी हमला है। जब से यहाँ पे जो है प्रशासन ढंग से काम कर रहा है उसके बाद पहली ऐसी दुर्घटना देखने को मिली है। श्रीनगर सोनमर्ग राजमार्ग पर Z-Morh सुरंग का निर्माण किया जा रहा था। यहाँ पे श्रीनगर और सोनमर्ग का जो रास्ता है वहाँ पर बनाया जा रहा था ताकि कनेक्टिविटी को अच्छे से बढ़ाया जा सके, ठीक है।
देखिए कुछ यहाँ पे आप देखने को मिल जाएगा। अगर बात करें इसकी टनल की तो लगभग है 14.2 किलोमीटर, 14.2 किलोमीटर इसकी लंबाई होने वाली थी। और यहाँ से जो है लगभग जो है अगर बात करें कितने लेन्स होने वाले थे तो सिक्स टू एट लेन यहाँ पे होने वाले थे, ठीक है। मतलब पहले से ज़्यादा ही वहाँ पे हम ट्रांसपोर्टेशन अच्छे से कर पाते। ये मैप दिया हुआ सारा, इसमें सारे डिटेल्स हैं कि कितने आ, किलोमीटर पर आवर के हिसाब हिसाब से या स्पीड से हम वहाँ पे जो है व्हीकल्स चला सकते हैं, ठीक है। तो सारी चीज़ें यहाँ पर अच्छे से समझाई गई हैं। अब यहाँ पे आते हैं हम, जेड मोड सुरंग क्या है। अब आपसे कोई पूछे कि भाई ये जो है सुरंग है या, या योजना है क्या है आखिरकार, इस पर हम क्यों इतना काम कर रहे थे, तो जैसा आपको बताया मैंने कि कनेक्टिविटी बढ़ाने के लिए, तो लिखा है पचासी सौ फीट से अधिक की ऊंचाई पर स्थित है। मैंने आपको बताया जम्मू कश्मीर हो गया और भी हमारे जो पहाड़ी इलाके हैं वो काफ़ी ऊंचाई पर स्थित हैं, जिसकी वजह से वहाँ पर टेम्परेचर जो है, तापमान जो है बहुत कम रहता है, ठीक है। फिर क्या लिखा है, 6.4 किलोमीटर लंबी सुरंग यहाँ पर होने वाली थी ये, ठीक है। इसके आगे क्या है, यह नाम उस स्थान पर है जेड आकार के सड़क खंड के कारण पड़ा है। तो इसका नाम जो जेड है ना, तो जो सड़क खंड है उसका कुछ आकार जो है जेड आकार का है, जिसकी वजह से इसका नाम जो है जेड रखा गया है। कुछ को यहाँ पे कंफ्यूजन हो सकता है कि 6.4 किलोमीटर क्यों कहा जा रहा है इसे, जबकि पिछले एक इमेज में मैंने 14 पॉइंट समथिंग बताया था, 14.2। तो दो योजनाओं को यहाँ पे एक साथ मर्ज करके चलाया जा रहा है, दूसरी का नाम मैं आपको आगे बताऊंगी। तो जेड मोड का कितना लंबाई यहाँ पे है, 6.4 किलोमीटर, ठीक है। फिर क्या लिखा है, यह सोनमर्ग स्वास्थ्य रिसोर्ट को मध्य कश्मीर के गांदरबल जिले के कंगन शहर से जोड़ती है, ठीक है। तो होता है ना कई बार कि जैसे आपका पेपर में पूछता है प्रीलिम्स में कि कौन सा दर्रा आ, किसको जोड़ता है, किसको अलग करता है, वैसे ही कुछ अगर बाई चांस आपसे पूछ लेता है कि जेड मोड जो सुरंग है वो किस ज़िले को जम्मू कश्मीर के किस ज़िले से जोड़ता है, तो आपको ये याद रखना है, ठीक है। फिर लिखा है सोनमर्ग को हर मौसम में कनेक्टिविटी प्रदान करेगा। जैसे क्या होता है, जैसे ठंड जैसे ही बढ़ती है ना तो वहाँ पे कनेक्टिविटी बाधित हो जाती है, रास्ते बंद हो जाते हैं, बर्फ़ ही बर्फ़ होती है। तो ये चीज़ें समस्या देखने को आगे हमें ना मिले, इसके लिए इसको बनाया जा रहा था। देखो यहाँ पे ये सारी इमेज दी हुई हैं। एक यहाँ पे जो है दूसरी परियोजना जो है जोजिला, जोजिला टनल, तो ये जो हम जिसका हम जिसकी हम बात कर रहे हैं वो इसी का हिस्सा है, इसी से इसको जोड़ करके आगे बढ़ाया जा रहा है, इसीलिए लगभग 14.2 किलोमीटर लंबी यहाँ पे टनल होने वाली है, ठीक है। ये दोनों योजनाएं जो है एक जैसी ही हैं, बस नाम थोड़े से इनके दोनों के अलग-अलग हैं। तो एग्जाम्स के हिसाब से हमें थोड़ा लोकेशन याद रखनी है और कौन-कौन सी परियोजनाओं को एक साथ मिलाकर चलाया जा रहा है, आप इसको भी ध्यान में रखिएगा, ठीक है। फिर अगला क्या लिखा है, कार्य कब शुरू हुआ और इसकी लागत क्या है तथा इसके कब तक पूरा होने की संभावना है।
अब एग्जाम में पूछे ना पूछे, हमें जो है जनरल नॉलेज की थोड़ी सी, मतलब हमें जनरल नॉलेज के लिए पता होना चाहिए। बाई चांस किसी किसी ने आपसे पूछ दिया कि बताओ जो ये टनल का निर्माण हो रहा था जहाँ पे अभी आतंकवादी हमला हुआ है, कब तक शुरू, कब शुरू हुई थी, कब तक ख़त्म होने वाली थी, हमें पता ही नहीं है, तो इसलिए क्या है थोड़ा जानकारी ले लेते हैं। सीमा सड़क संगठन ने वर्ष 2012 में इसकी शुरुआत की थी, 2023 में वो कंप्लीट हो जाता, लेकिन आपको पता है वहाँ पर चुनाव चल रहे थे जिसके जिसकी वजह से वहाँ पर कुछ दिनों के लिए उसको टाल दिया गया। देखो यहाँ पे लिखा है 2023 तक पूरा होने की उम्मीद थी, लेकिन चुनाव के कारण लागू आदर्श आचार संहिता के कारण इसके उद्घाटन में देरी हुई। उद्घाटन में देरी, उद्घाटन होने ही वाला था लेकिन उद्घाटन नहीं हो पाया। क्यों? क्योंकि यहाँ पर आचार संहिता लगी हुई थी और जिन लोगों के मरने की खबर आ रही है वो APCO कंपनी के ही पर्सन, मतलब कंपनी के ही एम्प्लॉय हैं। जो कंपनी वहाँ पर बना रही थी, प्राइवेट कंपनी है जो वहाँ पर बना रही थी इस टनल को, उसके ही कर्मचारियों की मृत्यु यहाँ पर देखने को मिल रही है। अब यहाँ पे है सामरिक महत्व क्या है, हमने पढ़ लिया कि लंबाई इतनी है, पैसे इतने लग रहे हैं और यहाँ पे इन इन परियोजनाओं को मिलाकर बनाया जा रहा है, ये कंपनी बना रही है, तब से बनाया जा रहा था और अब उद्घाटन होने वाला था लेकिन हमला हो गया और चीज़ें और भी ठप हो गई हैं। अब लेकिन हमारे लिए ज़रूरी है कि सामरिक महत्व क्या है, ज्योग्राफिकल इंपॉर्टेंस क्या है इसकी, क्यों हम इसको बना रहे हैं, इससे हमें और भी क्या फ़ायदे हो सकते हैं, ठीक है। तो ये हमारे लिए बहुत ज़रूरी हो जाता है। क्या लिखा है, जेड मोड़ सुरंग जोजिला सुरंग परियोजना का हिस्सा है। दो सुरंग है आपस, पहले ये बना दी गई थी यहाँ पर और दूसरी जो है सुरंग यहाँ पर बनाई जा रही है, ठीक है। दोनों ही कनेक्ट करके आगे का रास्ता यहाँ पे बनाया जा रहा है, ठीक है। फिर क्या लिखा है, जिसका उद्देश्य क्या है, श्रीनगर से लद्दाख तक पूरे वर्ष सभी मौसम में संपर्क उपलब्ध करना। तो ठंड में जो है संपर्क टूट जाता है लद्दाख से श्रीनगर का, वो संपर्क जो है बना रहे इसके लिए इसको बनाया जा रहा है। तो ये सामरिक महत्व की ही बात हो जाती है, ठीक है। अगर इसके बाद और भी जो ज़िले हैं वहाँ पे कौन-कौन से जोड़ेंगे, श्रीनगर हो गया आपका, द्रास हो गया, कारगिल हो गया, लेह हो गया। यहाँ पर क्या है, सुरक्षित संपर्क स्थापित होंगे। अभी कुछ दिन पहले ही लद्दाख में जो है 5 नए जिलों का वहाँ पे निर्माण किया गया है। उन जिलों का जो है नाम आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, ठीक है। द्रास देख करके मुझे याद आया है इसलिए मैं आपसे ये प्रश्न पूछ रही हूँ। कुछ दिन पहले ही, मुझे लगता है एक महीना हुआ होगा, तभी है 5 जिलों का निर्माण किया गया है, तो आप बताइएगा, ठीक है। लिखा है देखो, आपको बताया था मैंने, सैनिकों और रसद का परिवहन सड़क मार्ग से किया जाएगा। सड़क मार्ग से किए जाने का क्या फ़ायदा है, अब सोचो सैनिकों के लिए रसद पहुंचाना है, खाना पहुंचाना है, मान लो उसकी कीमत जो है कि पचास हज़ार रुपये है, ठीक है। लेकिन क्या है, इतनी ऊंचाई पर ले जाना है, इतने हाई एल्टीट्यूड पर ले जाना है, हवाई हवाई हमारी जो जहाज़ है या फिर कोई भी इक्विपमेंट, कोई भी हमारा यान है उसके माध्यम से हम वहाँ पे लेके जा रहे हैं। खर्च पता चल रहा है कि पचास हज़ार रुपये खाना पहुँचाने के लिए वहाँ पे पचास हज़ार रुपये का जो हमारा है फ्यूल लग रहा है, तो महंगा हो रहा है। लेकिन क्या है, अगर यही हम सड़क मार्ग से ले जाएं तो वही चीज़ जो है दस से बीस हज़ार रुपये में, मतलब बहुत छोटे आंकड़े लिए हैं मैंने, ये मात्रा जो है या जो रुपए होते हैं वो करोड़ों की मात्रा में होते हैं, ठीक है। तो इससे क्या होगा, सरकार का जो है खर्च कम होगा इन चीज़ों में, इसलिए बनाया जा रहा है। वन टाइम इन्वेस्टमेंट है, एक बार टनल बन जाएगी वो हमेशा आगे काम आती रहेगी और सिर्फ हमारी मतलब सेना से जुड़ने के लिए नहीं, और भी अन्य कामों के लिए भी वहाँ पर हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे विमानों के उपयोग पर होने वाला खर्च कम होगा, इससे विमानों का जीवन भी बढ़ेगा। अब इससे फ़ायदा क्या होने वाला है, देखो एक तो हमने देख लिया कि भाई इससे विमान में जो फ्यूल वगैरह यूज़ होता है वो तो कम होगा ही होगा, साथ में इसमें ये भी होगा कि जो हमारे विमान वगैरह हैं अब इतनी ऊंचाई पर जाते हैं, बार बार जा रहे हैं, मतलब किसी भी इस किसी भी चीज़ को बहुत ज़्यादा हद अगर बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे तो आप वो ख़राब होने की संभावनाएँ ज़्यादा हो जाती हैं। तो क्या है, इसको हम अगर दूसरे कामों में लगाएंगे तो हमारा ही बेनिफिट होने वाला है, ठीक है। तो इसलिए क्या है, यहाँ पे बहुत सारे बेनिफिट्स होने वाले हैं इस योजना के। तो नाम याद रखिएगा, जेड मोड़ सुरंग परियोजना, जोजिला सुरंग परियोजना के साथ इसको मिलाकर बनाया जा रहा है। यहाँ पर हाल ही में है आतंकवादी घटनाओं के माध्यम से आतंकवादी हमले हुए हैं जिसमें 7 लोगों की जान गई है, जिसकी वजह से ये परियोजना जो है चर्चा में आई है। अदरवाइज जो है बढ़िया आराम से बन रही थी, चल रही थी, उद्घाटन होने वाला था, लोग आने जाने आना जाना भी वहाँ पर शुरू कर देते, लेकिन क्या हुआ, ऐसी चीज़ें हो जाती हैं तो समस्या उत्पन्न हो जाती है, चीज़ें ठप हो जाती हैं, ठीक है। तो ये हमारा टॉपिक रहा, बहुत छोटा टॉपिक था, बहुत ज़्यादा चीज़ें यहाँ पे थी नहीं। आई होप आपको समझ में आ गया है। तो अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और आने वाले सारे वीडियोस आपको टाइम से मिले इसके लिए बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा। अब हम मिलेंगे हमारी अगली क्लास में, तब तक हमसे जुड़े रहिएगा। Have a good day.